नमस्कार मैं दिव्यत राधुरती इस खबरों में आपका स्वागत है जली जानते हैं देश प्रेजर्स के अपतके प्रमोग खबरों को लेकिन है कि भातिया सर्वुत नयाले मुझे नयाय प्रदान करेगा दिली पुलिस ने इसका जवाब देते हुए कहा है कि हमें डड़ है कि पाकिस्तार में अभी भी हमारा अधिकार छेतर नहीं है लेकिन जानना चाहेंगे कि जब आपके देश में इंटरनेट बंद कर दिया कुनाप से पहले उपहार, नगदी, सराब, ड्रक्स और अन्य सामान की कुल जबती 375 करोड उपेज से अधिक हो गई है मुझपरपुर की विस्प्रसिद साही लीची जल्द ही मार्केट में आने वाली है इसके लिए सारी तयार यांग कर ली गई है देश में कोने कोने तक साही लीची को पहुचाने के लिए ट्रेन से ढूलाई की जाएगे, इसके लिए रेलवे डिपार्टमेंट से करार हो गया है वही अब साही लीची का स्वाज विदेशी लोग चक सकेंगे क्योंकि हवाई मार्क से लीची का एक्सपोर्ट विदेशों में भी किया जाएगा नाव होने वाले हैं। उससे पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज राजस्थान दौरे पर होंगे। ज़रने वाली ट्रेनों में स्लिपर के साथ एसी कैटेगरी में वेटिंग की लंबी स्थिती है। यह स्थिती तब है जब पूर्व मद्धे रेलवे ने गर्मी की छुटी को देखते वे अब तक 20 जोरियों से जादा स्पेसल ट्रेने चलाने का एलान किया है। गर्मी की छु वेदन के लिए ऑन्लाइन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। पहले आओ पहले पाउक के आधार पर लावारतियों का चयान किया जाएगा। आमका बगीचा लगाने और पौधों की देखवार के लिए किसानों को कुल 50,000 रुपे तक दिये जाएंगे। दिली के उपराज नेपाल होने और मिली इमिन्यूटी का जिक्र करके क्रिमिनल ट्राइल से छूट मांगी थी। सक्सेना पर आरोप है कि उन्होंने 2002 में एहमदाबाद के साबर मती आस्रम में सामाजी कारेकरता मेधा पाटकर पर हमला किया था। भारत के मित्र देश इजरायल के विदेश मं मंत्री एली कोहेन भारत के दोरे पर आए हुए हैं इसे सिलसले में उन्होंने वंगलवार को प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी से मुलाकात की मैंने पीएम मोदी के साथ दोनों देशों के बीच रननीतिक संबंधों को मजबूत करने अबराहम समझोते का विस्तार कर और ए इससे इजराइल के अर्च ववस्ता को बढ़ावा मिलेगा राष्टि राजधानी समित देश के जाधतर हिस्सों में हुई बे मौसम बारिस की वज़ा से मौसम सुहाब ना था लेकिन अब मौसम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक आने वाले कुस दिनों में देश के कई लागों में अधिक्तम तापमान में 2-3 डिग्री सेल्सिस की बरहोतरी हो सकती है इसके लावे को छेसों में तापमान 42 डिग्री सेल्सिस तक रिकॉर्ड किया जा सकता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने मालगारियों के संचालन में होई वृद्धी को रसद छेत्र के साथ ही देश के आर्थिक उननती का संकेत बताया है कि वितवर्स 2022 स्टेश में 5,4,601 रैक की धुलाई की गई है राजस्तान के अनुमान गड़ में सोमवार को वायू सेना का मिग 21 विमान दुरगटना का सिकार हो गया इस हाथ से में अब तक 4 ग्रामिनों के माले जाने की खावर है आसा बताया जा रहा है कि विमान के दोनों पाइलेट कुद को इंजेक्ट करने में सफल रहे बिहार हमेशा से अपने अलग कारनावों की वजों से सुर्कियों में बना रहता है यहां कभी ट्रेन की चोड़ी हो जाती है तो कभी पूल और मोबाइल टावर चोड़ी की घटनाय सुर्कियों में रहती है अब इसे बीच एक नया मामला बेगु सराय से निकल कर सामने आया है इमरान खान की गिरफतारी के बाद राज्ट व्यापी विरोत के बीच इसलामाबाद में सित अमेरिकी दूतावास ने सभी कॉंसलर न्यूक्तियों को 10 मई तक के लिए रद कर दिया है अमेरिका, कैनेडा और ब्रिटेन ने अपने नागरिकों को अलर्ट कर दिया है या तयात, व्यापधान और प्रतिबंदों के कारण अमेरिकी दूतावास ने पाक में अपने नागरिकों को सतरक्ता बरतने और भीर वाले अस्थानों से बचने के लिए कहा है कंजियूमर इलेक्ट्रोनिक्स, दूर संचार और आईटी हार्टवेर जैसे छेतरों से महतवपूर मांग के साथ देश का सेमी कंड़क्टर मार्केट 2026 तक 64 अरब डॉलर तक पहुँचने की संभावना है एक रिपोर्ट के मुताबिक भालत के टेली कॉम स्टैक के साथ साथ इंडस्ट्रियल एप्लिकेशन से सेमी कंड़क्टर मार्केट के आकार का दो तिहाई हिस्था होने की उम्मीद है पेटियम पेमेंट्स बैंक अपने ग्रांकों के लिए नई सुविधा लेकर आया है असम के मुख्य मंत्री मंत् बिष्वा तर्मा ने मंगरवाल को कहा है कि राजे सरकार इस बात की जयाच करेगी कि क्या राजे में बहु विवार पर रोक लगाना संभाव है कि तुफान समित समूंदर पर 120 किलोमीटर प्रती घंटे की गती से हवाय चलने की संभावना इस चक्रवार्थ के 9 मई को एक डिप्रेशन में बदलने और 10 मई को चक्रवार्थ मोचा में बदलने के आसंग का जताई जा रही है समिर की आतरिक सुरक्षा इंतिजामों को लेकर भी बेहत सतर्क है हाधिकारिक तोर पर भारत ने इम्रान खार्व की गिरफ्तारी पर कोई टिपपनी नहीं की है लेकिन इस बात के सूचना मिली है कि पर्मानु संपनेस परोसी देश के हर पलकी लहालात की लगातार निग्रान की जा रही है अंतर राश्ट्य कॉल और नौकरी के अंचाहे मैसेज के बीच वाच्चाप पर यूजर्स नई परिसानी का सामना कर रहे हैं हाली में एक यूजर्स ने खुलासा किया है कि एप उनके सोते वक्त भी माइक्रोफोन का इस्तेमाल कर रही है इस मामले के सामने आ वाच्पतिस माई को होने जा रही है बता दे कि ये इवेंट हिंदी सिनेमा की सबसे बरी अवोर्ड नाइट में आता है और इसका सभी को विस सबरी से इंतजार रहता है भारती सिना में ब्रिगेडियर और उससे उपर के मिलिटरी अपसरों को एक ही उनिफॉर्म पहनना हो संसे लगढने जापन अवक पहुक के लिए उस्टेशन चछेतर के लिए आत्रीयों को लंभी लाइनों से भी छुटकारा मिल जाएगा यहां तक ही आत्रियों को काउंटर टिकट पर ही नहीं जाना होगा वह अब घर बैठे ही जनरल टिकट की बुकिंग कर सकते हैं क्योंकि अभी यात्रियों को रिजर्ब और अन्रिजर्ब टिकट के लिए स्टेशन पर टिकट काउंटर पर जाना पड़ता है भारत में डिजल वहन मालिक राहत की सांस ले सकते हैं पेट्रोले मंत्रॉले ने कहा है कि वह अपने पैनल से मिली सिफारिसों को लागू नहीं करेगा मंत्रॉले ने सोसल मीडिया पर ट्वीट के जरिए कहा है कि केंद्र ने अभी तक अपने इनर्जी कुछ समय पहले ट्रेड में ट्रॉयल के तौर पर बेवी बर्थ के सुविदाज शुरू की गई थी भारतिय रेलवे ने इससे लेकर कुछ बदलाव की है संसोधन के परिनाम स्वरूप एक नई डिजाइन का बेवी बर्थ पेस्त किया गया है नया डिजाइन पिछले वाल संगीत गीच प्रस्तूत के इसका वीडियो सोसल मीरिया पर खूब वाइरल हो रहा है वाल स्ट्रीट जनरल की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के पास ना केवल बरी स्रम सकती है बलकि दुनिया में भारत की घरेलू मार्केट ही केवल चिन की बराबरी करती है भारत की लो इस दौरान उन्होंने कॉंग्रेस के बदरंग दर पर प्रतिबंद लगाने के चुनाबी वादे को मैनुफेस्टों में सामिल करने को बेवकूफी का उदारन बताया है हमारे द्वारा पुछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्षन बॉक्स में लिक कर दिया था जिन्होंने हमारे द्वारा पुछे के सवाल का जवाब दिया उनके नाम है अंचो पिरिया दीपक कुमार जितेंदर अखिर हुसेन और बाबूलाल मरांडी अब बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है कि आपको भी कभी वार्चेप पर अंचाहे मैसेज का साम ना करना परा है आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंच सेंबॉक्स में लिका जरूर बता आज के लिए इतना ही हुआ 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 है